Hello childrens, आज हम पढ़ेंगे lesson three the fish and the duck, मछली और बतख के बारे में। Miss Bambi the fish was merrily swimming with her friends. Miss Bambi नाम की एक मछली रहती है, वह अपने दोस्तों के साथ तैरती रहती है। She was Sumit sitting on the shore. वह जो बाम्बी रहती है वह किसको देख लेती है? सुमित को सिटिंग वहां पे बैठा हुआ देखती है। His fishing line had a juicy bit of earthworm. Earthworm मतलब क्या होता है? केचुआ। On the end. The fishing line had a juicy bit on the earthworm on the end. Bambi said to herself, what a tasty stuff. जो वह मतलब fishing line is juicy bit earthworm मतलब वह किनारे पे केचुए को देखती है। Bambi said to herself what a tasty stuff. वह मतलब वह जो बाम्बी रहती है वह बोलती है क्या स्वादिष्ट है। She went to all the fishes and said let's go somewhere else or we will be eaten up. वह सभी मछलियों से जो उसके दोस्त रहते हैं वह सभी मछलियों को बोलती है कि चलो हम कहीं और चलते हैं, नहीं तो हमें खा दिया जाएगा, मतलब हमें भोजन बना लिया जाएगा। Then she found a shell, a king shell and hung it by the hook. उसके हुक में क्या डाल दिया? King shell. उसके जो सुमित रहता है उसके हुक में क्या डाल दिया? King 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 shell. Sumit said Sumit said I think I have a big fish on my hook. Sumit सोचता है कि मेरे हुक पे क्या आ गया, एक एक बड़ी बड़ी सी मछली आ गई। Let me pull it out, what what's this. Let me pull out what is this, मतलब मैं चेक करता हूँ कि क्या है। It is the king shell not a fish. यह एक किंग सेल है ना कि फिश है। How I unlucky I am, मैं मैं बदकिस्मत हूँ। आगे देखते हैं। Bambi had a good laugh, हा हा हा। जो बाम्बी मछली रहती है वो हंसने हंसने लगती है हा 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 करके। Ducky duck saw a Bambi and Pleaded to her. Ducky Duck said you are very clever Bambi, come be my friend. Ducky Duck ने बाम्बी को गले से लगा लिया और डकी डक पूछती है, तुम बहु डकी डक बोलती है, क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे? तुम बहुत चालाक हो। कौन बोलता है तुम बहुत चालाक हो करके? डकी डक बोलती है बाम्बी को। Bambi said thank you mister Ducky Duck. Bambi Bambi बोलती है धन्यवाद Ducky Duck, but I think I am too young to play with you. लेकिन मैं तुम्हारे साथ खेलने के लिए बहुत छोटा हूँ। I am so late, मुझे बहुत देरी हो रही है। I must run home, bye. मैं अपने घर जा रहा हूँ, बाय मतलब अलविदा। देखिए इसमें पुश, पुश मतलब क्या होता है? धक्का देना। शोर, शोर मतलब क्या होता है? किनारा। शीप, शीप मतलब क्या होता है? भेड़। शी, शी मीन्स क्या होता है? समुद्र। शीक, शीक मीन्स क्या होता है? खोजना। शेल, शेल मीन्स क्या होता है? बेचना। अर्थ होम, अर्थ होम मीन्स क्या होता है? केचुआ। शेल, शेल मीन्स क्या होता है? शंख। पुश मतलब होता है धक्का देना, शोर मतलब होता है किनारा, शीप मतलब होता है भेड़, शी मतलब होता है समुद्र, शीक मतलब होता है खोजना, शेल मतलब होता है बेचना, अर्थ होम मतलब होता है केचुआ, शेल मतलब होता है शंख। अब देखते हैं answer this question. First question दिया है, what was Sumit doing? Sumit क्या कर रहा था? देखते हैं। Sumit was sitting on the sea shore. Sumit कहाँ पे, सुमित कहाँ पे बैठा था? किनारे पे बैठा था, समुद्र के किनारे बैठा हुआ था। सेकेंड क्वेश्चन क्या दिए? What was Bambi doing? Bambi क्या कर रही थी? तो Bambi was swimming with her friends, अपने दोस्तों के साथ वह तैर रही थी। थर्ड क्वेश्चन क्या दिए? What did Bambi put on the hook? Bambi ने हुक पर क्या कर दिया? Bambi put the king shell on the hook. Bambi ने किंग शेल को किसमें कर दिया? मतलब किंग शेल मतलब होता है शंख, शेल मतलब होता है शंख। किंग शेल को किसमें कर दिया? उसके जो सुमित का हुक था उस पे लटका दिया। Fourth question, why was Sumit unhappy? Sumit दुखी क्यों हो गया? Sumit was unhappy because There was a king shell not a fish on the on his hook. Sumit इसलिए दुखी हो गया क्योंकि उसके जो हुक था, जो उसने जाल फंसाया था, उस पर क्या आ गया? किंग सेल आ गया और जो मछली थी वह नहीं आई, इसलिए वह दुखी हो गया। अब देखते हैं क्या दिया पांचवा question. What did Ducky Duck really want? Ducky Duck क्या चाहती थी? Ducky Duck really want to play with Bambi. वह बाम्बी के साथ खेलना चाहती थी। अब दिया इधर आपका find the correct antonyms from the bracket and write them. आपको विलोम शब्द बनाना है। एंटोनिम्स मतलब होता है विलोम शब्द। जैसे कि दिया है यहाँ पे आपको दिए हैं वर्ड्स दिए हैं, इसको आपको फिलअप करना है जो सही हो। यहाँ पर दिया टॉप, टॉप मतलब क्या होता है? ऊपर। और अब दिया इसमें ओवर दिया है, नियर दिया है, पुश दिया है, बॉटम दिया है, यंग दिया है। तो टॉप मतलब ऊपर होता है और बॉटम मतलब क्या होता है? नीचे। B O double T O M, bottom. Bottom मतलब होता है नीचे, उसका जस्ट अपोजिट बनाना है आप लोग को। वैसी अंडर दिया, फॉर दिया, ओल्ड दिया, पुल दिया, ये आपको होमवर्क है, भर के दिखाना। अब यहाँ पर दिया है मूवमेंट ऑफ एनिमल्स। जैसे कि बोला है वो क्या मूवमेंट करते हैं, जो एनिमल्स हैं वो मूवमेंट करते हैं, उसको उसको यहाँ पे आपको लिखना है। स्विम दिया है, फ्लाई दिया है, क्रैब दिया है, फ्लोटर दिया है और क्लाइंब दिया है। ये आपका होमवर्क है, आपको फिलअप करके दिखाना है बुक पे। Thank you.